टीवी का पॉपुलर शो तारक मेहता का उल्टा चश्मा को हाल ही में पंद्रह साल पूरे हुए हैं, लेकिन आज भी ये सीरियल फैंस के दिलों पर राज करता है। बीते कुछ दिनों से तारक मेहता का उल्टा चश्मा अपने विवादों की वजह से छाया हुआ है। इस सीरियल को कई स्टार्स ने अलविदा कह दिया। इस लिस्ट में shailesh lodha का भी नाम है। shailesh lodha ने तारक मेहता का उल्टा चश्मा में तारक मेहता का रोल निभाया था। शो से जाने के बाद उन्होंने बचे हुए पैसे न देने का आरोप लगाते हुए मेकर्स पर केस किया था। अब फाइनली इस केस का रिजल्ट सामने आ चुका है, जिसमें shailesh lodha की जीत हुई है।
shailesh lodha ने नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल में धारा 9 के तहत एक केस पेश किया था। मामले की सुनवाई वर्चुअल तरीके से की गई थी। एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि फैसला shailesh lodha के फेवर में आया है।
रिपोर्ट में यह भी दावा किया गया था कि समझौते की शर्तों के अनुसार शो के मेकर्स शैलेश को डिमांड ड्राफ्ट जरिए एक करोड़ पाँच लाख चौरासी हजार की राशि का भुगतान किया जा रहा है। यानी अब मेकर shailesh lodha को एक करोड़ से भी ज्यादा देने वाले हैं। इस मामले में shailesh lodha ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने खुशी जाहिर करते हुए कहा, मेरी ये लड़ाई कभी पैसे की नहीं थी,
ये जस्टिस और सेल्फ रिस्पेक्ट की लड़ाई थी।
मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे मैंने कोई बड़ी जंग जीत ली है। मुझे इस बात की खुशी है कि आखिर में सच्चाई की जीत हुई है। इसके आगे उन्होंने कहा, वो चाहते थे कि मैं अपना बाकी का जो पैसा था वो लेने के लिए कुछ पेपर्स पर साइन करूं। उनकी कुछ शर्तें थी कि आप मीडिया से बात नहीं कर सकते और भी कई सारी चीजें थी जिसका खुलासा मैं नहीं कर सकता था, नहीं तो मेरे पैसे नहीं आते। मैं हाथ घुमाने पर नहीं झुका। मैं अपना पैसा पाने के लिए किसी कागजात पर साइन क्यों करूं। shailesh lodha ने यह भी खुलासा किया कि मेकर्स ने एक और एक्टर की तीन साल की पेमेंट नहीं दी है। हालांकि उन्होंने एक्टर का नाम बताने से मना कर दिया क्योंकि ये उनके कॉन्ट्रैक्ट में था कि वो किसी के भी एक्टर का नाम नहीं ले सकते हैं और ना ही वो अपने लिए मीडिया से के सामने बात कर सकते हैं, नहीं तो उनका पैसा नहीं आता। इसी वजह से तारक मेहता ने ये शो छोड़ा था और उनकी जगह अब दूसरा कैरेक्टर आया है जो तारक मेहता का उल्टा चश्मा के में तारक मेहता की रोल निभा रहे हैं। वहीं jenifermistery और बावरी ने भी shailesh lodha पर कई सारे गंभीर आरोप लगाए थे, जिसमें बावरी ने तो ये भी बोला था कि वो पैसे देने में बहुत नाटक करते हैं, बहुत मुश्किलों से वो पैसे देते हैं, मेरे अभी कई सारे पैसे रुके हुए हैं। और सेम बात jenifermistery ने भी कही थी। jenifermistery ने तो उन पर सेक्सुअल हैरेसमेंट का भी केस किया था और ये भी बताया था कि वो पैसे देने में बहुत ही प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं और मेरे भी कई सारे पैसे अटके हुए हैं। इन्हीं वजह से कई सारे एक्टर्स ने तारक मेहता के उल्टा चश्मा से अलविदा कह दिया। अब फाइनली shailesh lodha ने ये केस जीत लिया है और उन्हें एक करोड़ से भी ज्यादा का पैसा उन्हें मिलने वाला है। इस पूरे मामले पर आपका क्या कहना है मुझे कमेंट में जरूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।